Hello guys, welcome to our channel Vidya's Masti ki Pathshala. So ये है अपना सेकेंड लेक्चर ऑफ बायो का सेकेंड लेक्चर है ये, life process in processes in living organism part 1 का, जो आपका सेकेंड चैप्टर है। उसमें हमने क्या करा था, living organism and energy production का ये टॉपिक फर्स्ट वीडियो लेक्चर में हमने कवर कर लिया था। तो अभी हम इस टॉपिक में, इस लेक्चर में क्या करने वाले हैं, देखने वाले हैं some nutrient and energy efficiency, मतलब एनर्जी वगैरह हम कहाँ से मिलती है बॉडी को, वो वगैरह देखेंगे। ठीक है, तो ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, देखते हैं क्या लिखा है। तो देखो क्या बोलते हैं ये अभी, energy production in micro organisms through anaerobic respiration, जो हमने पिछले वीडियो, वीडियो में देखा था। ठीक है, पिछले वीडियो में क्या देखा था हमने, एरोबिक रेस्पिरेशन। एरोबिक रेस्पिरेशन में क्या रहता है, ऑक्सीजन इन्वॉल्व रहता है, लेकिन अनएरोबिक में क्या रहता है, ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं रहता है। तो उस जो, जिस माइक्रो ऑर्गेनिज्म में अनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है, मतलब ऑक्सीजन का इन्वॉल्वमेंट नहीं रहता है, वहाँ पे एनर्जी वो कैसे बनाते हैं वो देखते हैं अभी। ठीक है, एक मिनट, हाँ बच्चों, हाँ, some organisms can not live in presence of oxygen, मतलब कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स रहते हैं कि जो, अ, ऑक्सीजन में ज़िंदा नहीं रह सकते, मतलब उनके बॉडी को ऑक्सीजन की ज़रूरत ही नहीं है, ज़रूरत क्या, प्रेजेंस भी उनको, अ, प्रेजेंस में भी वो टिक नहीं सकते, अ, तो ज़िंदा नहीं रह सकते। ऐसे भी कुछ मौ-, कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो कुछ बैक्टीरियाज है ऐसे टाइप्स के। ठीक है, तो उनमें अभी क्या देखा हमने, लिविंग थिंग में जनरली तो ऑक्सीजन लगता ही है energy production के लिए, लेकिन अभी कुछ ऐसे भी बैक्टीरिया है जिनको जिन ऑक्सीजन में वो ज़िंदा ही नहीं रह सकते, तो फिर मैं उन, उनमें भी तो एनर्जी लगती होंगी ना, कि वो तो बिना एनर्जी के रह, रहेंगे क्या, कोई भी लिविंग थिंग नहीं, तो उसमें फिर ऑक्सीजन कैसे, अ, एनर्जी कैसे बनाते हैं विदाउट ऑक्सीजन, तो वो प्रोसेस है अभी देखो। Such living organisms have to perform anaerobic respiration for energy production, मतलब उनमें energy production, production की कौन सी मेथड रहती है, अनएरोबिक। अनएरोबिक मतलब ऑक्सीजन का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। ठीक है, glycolysis and fermentation are two types of anaerobic respiration. हमने कल ही देखा था, जो अपना लास्ट वीडियो के लास्ट में जो हमने ऐसे दो टेबल्स बनाए थे, देखो याद है, एक अन, इसमें अन एरोबिक वाला बताया था, इसमें अनएरोबिक वाला बताया था। इसको हम क्या बोलते हैं, क्रेब्स साइकिल बोलते हैं, राइट। वो वाला टेबल, अ, रिमाइंड करो। तो उसमें बताया था कि प्र-, फर्मेंटेशन की भी प्रोसेस होती है और, और ग्लाइकोलिसिस की भी प्रोसेस होती है। तो फर्मेंटेशन और ग्लाइकोलिसिस से फिर क्या बनता है, अपना एंजाइम बनता है, ठीक है, एसिटिल एंजाइम बनता है, राइट। फिर एसिटिल एंजाइम से क्या बनाते हैं, एनर्जी बनाते हैं एटीपी के फॉर्म में। थोड़ा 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 याद करो, चलो जल्दी से रिमाइंड करो, ठीक है, नहीं तो फिर वीडियो को पॉज करो और फिर से एक बार उधर जाके रिविजन करो, ठीक है। तो वो सब अच्छे से याद रहना चाहिए, ठीक है। सो ग्लाइकोलिसिस और फर्मेंटेशन के प्रोसेस से क्या बनाएंगे, एनर्जी बनाएंगे। तो कैसे देखो, glucose is incompletely oxidised and less amount of energy is obtained in this type of respiration. क्या बोलते हैं, अपने पास क्या है, ग्लूकोज रहता है, ठीक है। एनर्जी जो हम बाहर से फूड इंटेक करते हैं वहाँ से क्या मिलता है, ग्लूकोज मिलता है। तो अगर हम जब ग्लूकोज को पूरी तरह से ऑक्सीडाइज करेंगे तो बिल्कुल थोड़ी सा, थोड़ा सा ही अमाउंट ऑफ एनर्जी मिलेगा, ठीक है, थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा। तो अभी क्या करते हैं इस प्रोसेस में, देखो पायरुविक, जो अपना पायरुविक एसिड है, pyruvic acid produce through glycolysis is converted into other organic acid. मतलब जो अपने प्रोसेस में क्या मिलता है, पायरुविक एसिड भी मिलता है जब हम ग्लाइकोलिसिस करते हैं ग्लूको, ग्लूकोज का, राइट, याद करो। तो पायरुविक एसिड को क्या करते हैं हम, कन्वर्ट करते हैं दूसरे, दूसरे एसिड में, और किसमें, अल्कोहल में। मतलब सिंपली देखो क्या है प्रोसेस, अपनी स्लाइड में लेते हैं। हाँ ये देखो, ये हो गया अपना ग्लूकोज, ठीक है। ग्लूकोज का हमने क्या किया, ऑक्सीडेशन किया, ठीक है। तो क्या मिल गया, पायरुविक एसिड मिल गया, पायरुविक एसिड। तो हम पायरुविक एसिड को क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे। किस में कन्वर्ट करेंगे, तो अल्कोहल बनाएंगे, एज वेल एज क्या बनाएंगे, अदर ऑर्गेनिक एसिड, ठीक है, ऑर्गेनिक एसिड इसमें हम कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। देखते हैं आगे, आगे क्या लिखा है फिर, ये देखो, then the help of some enzymes, इस ये सब बनाने के लिए क्या कुछ एंजाइम्स की ज़रूरत होती है, वो ऑलरेडी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। This is called as a fermentation process. तो इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, फर्मेंटेशन के प्रोसेस बोलेंगे, ठीक है। Conversion of pyruvic acid into alcohol and other organic organic acids, ठीक है। ये डेफिनेशन है फर्मेंटेशन की, ये टिक मार्क कर लेनी है बुक में। ऑल राइट, देन आगे देखते हैं क्या बोलते हैं। देखो, some higher plants, animals and aerobic micro organisms also perform anaerobic respiration instead of aerobic respiration. मतलब जैसे प्लांट्स में, कुछ एनिमल्स में और कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में अनएरोबिक रेस्पिरेशन से भी एनर्जी बनाते हैं। अनएरोबिक मतलब क्या है, जिसमें ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं है। If there is depletion in the oxygen level in the surrounding, मतलब कुछ देखो कुछ ऐसे प्लांट्स और कुछ ऐसे एनिमल्स रहते हैं कि जब सराउंडिंग में ऑक्सीजन अवेलेबल है तो क्या करेंगे वो एरोबिक रेस्पिरेशन, मतलब ऑक्सीजन का यूज़ करके एनर्जी बनाएंगे। लेकिन जब ऐसे आ, कि सराउंडिंग में उनको जितना चाहिए उतना ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, कम है ऑक्सीजन क्या, तो वो तो तब क्या करेंगे वो अनएरोबिक रेस्पिरेशन करेंगे। मतलब वो एरोबिक मतलब ऑक्सीजन का यूज़ करके भी एनर्जी बना सकते हैं, एज वेल एज ऑक्सीजन का यूज़ न करके भी एनर्जी बना सकते हैं, ऐसे कुछ रहते हैं। अभी देखो एग्जाम्पल में क्या दिया है, Seeds perform anaerobic respiration if the soil is submerged under the water, water during germination. कि ये देखो ये हो गई, ठीक है, सॉइल, ठीक है, सॉइल के अंदर क्या है, सीड है, ठीक है, ये सीड है। तो अगर इसको कम ऑक्सीजन है, वहाँ पे उतना ज़्यादा, ज़्यादा ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं है, मान लो कि कम है, तो वो, वो सीड क्या करेगा, अनएरोबिक रेस्पिरेशन करेगा, मतलब ऑक्सीजन का बिना यूज़ करके ही उसको फर्मेंटेशन कर देगा। फिर फर्मेंटेशन के प्रोसेस से क्या मिल जाएगी उसको, एनर्जी मिल जाएगी, ठीक है। सी-, मतलब आप बोलेंगे कि सीड को एनर्जी की क्या ज़रूरत है, अरे अरे भाई सीड का आगे भी तो, उम, कुछ प्रोसेस होगी ना, अ, प्लांट वगैरह जब बाहर निकलेंगे तो किस प्रोसेस से निकलेंगे, तो एन-, एनर्जी तो सभी को लगती है, सीड भी तो क्या है, एक लिविंग ही है ना, तो उसको भी एनर्जी की ज़रूरत होगी, ठीक है। Similarly our muscle cells also perform anaerobic respiration, ठीक है। तो मसल जब जो मसल्स में जो सेल्स रहते हैं वो भी अनएरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं, मतलब वो भी ऑक्सीजन का यूज़ न करके भी एनर्जी बना सकते हैं। वाइल परफॉर्मिंग द एक्सरसाइज, मतलब जब हम एक्सरसाइज करते हैं तब, क्योंकि तब ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत रहती है तो वो बनाते हैं, ठीक है। Due to this, less amount of energy is produced in our body and lactic acid accumulates due to which we feel tired. और फिर जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो ऑटोमेटिकली जो थोड़ी फार जो अपने, अ, अपने बॉडी में एनर्जी है वो भी कंज्यूम हो जाती है, राइट। ये मान लो कि इतनी थोड़ा सा एनर्जी है तो वो भी कंज्यूम हो जाती है क्योंकि हम एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो हम इसकी वजह से क्या करते हैं, फील टायर्ड करते हैं, क्योंकि जब लैक्टिक एसिड क्या हो जाता है, एक्यूमुलेट हो जाता है, ठीक है। देखो ये अपनी ये कल वाली डायग्राम है, इसको अच्छे से थोड़ा सा तीन चार बार पढ़ लेना। तो क्या है, ग्लूकोज तो है अपने पास जो हमने फूड कंज्यूम किया है, हमने मतलब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ने, तो फिर ग्लूकोज की ग्लाइकोलाइसिस प्रोसेस होते हैं, ठीक है, ऑक्सीडाइजेशन करके। फिर ऑक्सीडाइजेशन के बाद क्या बनता है, पायरुविक एसिड बनता है, और फाइ-, पायरुविक एसिड का क्या बनाते हैं, फर्मेंटेशन। और जैसे उसका फर्मेंटेशन हो गया तो वो अपन को एनर्जी मिल जाएँगी। तो किस फॉर्म में, किस फॉर्मेट में मिलेंगी, डिफरेंट प्रोडक्ट्स मिलेंगे, जैसे कि विनेगर के फॉर्मेट में, विटामिन्स के फॉर्मेट, फॉर्मेट में, एटसेट्रा। और ठीक है, फिर जो अदर पार्ट्स है, जो दूसरे जो दो मॉलिक्यूल्स मिलते हैं पायरुविक एसिड के, ये देखो इनका भी फर्मेंटेशन हो गया, देखो इस वाले, अ, पायरुविक एसिड का भी फर्मेंटेशन कर लिया, फिर क्या, क्या मिलेगा, एक साइड में लैक्टिक एसिड मिलेगा और एक साइड से क्या मिलेगा, अल्कोहल। फिर अल्कोहल, अल्कोहल का आगे जाके क्या बन जाएगा, ईस्ट के फॉर्मेट में मिल जाएगी एनर्जी। और फिर लैक्टिक एसिड का क्या, मसल सेल्स वगैरह फॉर्मेट में भी एटीपी हमको मिल जाएगी, मतलब एनर्जी, ठीक है। ऑल राइट, देन क्या है देखो, energy from different food components की अलग-अलग, अ, फूड से हम, हमको एनर्जी किस तरह से मिल सकती है वो दिया है। देखो, excess of the carbohydrates are stored in liver, liver and muscles in our In the form of glycogen. मतलब मान लो कि हमने ज़्यादा फूड कंज्यूम कर लिया, अ, मान लो कि किसी, किसी बॉडी को टेन, टेन, टेन यूनिट में चाहिए, या फिर मान लो कि टेन किलो कैलोरी, अ, एनर्जी चाहिए, लेकिन हमने आज फूड से twelve, uh, twelve calorie, twelve kilo calorie consume कर ली, मान लो कि ट्वेल्व यूनिट में कंसिडर कर लो, तो ये क्या हो गई, प्लस टू में ज़्यादा हो गई, तो ये क्या करेंगी, तो ये बॉडी में स्टोर रहेगी कि, अ, जब हमारे पास उतनी एनर्जी नहीं है, जब हम मान लो कि फास्टिंग है या फिर हंगर है, तब वो एनर्जी काम में आ जाएगी। तो लेकिन तो हमारे बॉडी में क्या कुछ ऐसे एक्स्ट्रा ऑर्गन है क्या, अ, मतलब कुछ ऐसे थैले जैसे कि वहाँ पे चलो रे बाबा एनर्जी चलो इसमें से, अ, इसमें सेव कर लो एक्स्ट्रा है क्या, मोबाइल जैसे, मोबाइल के बैटरी जैसे है क्या वो, नहीं। तो फिर वो कहाँ, ये जो हमने एक्स्ट्रा जो कंज्यूम कर लिया वो कहाँ पे जमा होता है, तो वो लीवर में जमा, जमा होता है एंड मसल्स में भी जमा होता है in the form of glycogen के फॉर्म में वो एनर्जी वहाँ पे स्टोर रहती है। देन क्या है, proteins are the macromolecules form by the bonding together many amino acids. देखो माइक्रो मतलब क्या होता है, बिल्कुल स्मॉल जो नेकेड आई से नहीं दिखता वो, और मैक्रो का मतलब होता है बड़ा, मैक्रो का मतलब है बड़ा और माइक्रो का मतलब है बिल्कुल छोटा, जो बिल्कुल छोटा जो नहीं दिखेगा उसको बोलते हैं माइक्रो, और बड़े वाले को बोलते हैं मैक्रो। तो क्या है, प्रोटीन्स मैक्रोमोलिक्यूल्स है form by bonding together many amino acids. मतलब ये मान लो कि ये एक टाइप का अमीनो एसिड है, ठीक है, वन नंबर, देन ये टू नंबर मतलब अमीनो एसिड, ठीक है, ए सी लिख लेती हूँ, फिर थ्री नंबर। तो ऐसे सो मेनी अमीनो एसिड एक दूसरे के साथ ऐसे लिंक रहते हैं बॉन्ड, बॉन्डेड के फॉर्म में, और फिर इस पूरे के पूरे मॉलिक्यूल को क्या हम बोलेंगे, प्रोटीन बोलेंगे, ठीक है। तो मैक्रो मतलब एक नहीं, तो one two three four five six ऐसे सो मेनी मॉलिक्यूल्स को मिलाकर जो बन गया उसको बोलेंगे मैक्रो। मैक्रो मतलब क्या होगा, जो बड़ा, ठीक है, ओके। सो देखो, uh, then proteins of amino, uh, animal origin are called as first class proteins. मतलब हम क्या है, हम भी तो एनिमल है ना, तो हमारे इस, हमारे बॉडी में जो भी प्रोटीन है तो उसका नाम क्या है, फर्स्ट क्लास प्रोटीन, ठीक है। देन क्या बोलते हैं वो आगे देखो, we get four kilo calorie of energy per gram of protein. मतलब हमने एक ग्राम भी प्रोटीन कंज्यूम कर लिया तो हमको कितनी एनर्जी मिलेगी, फोर किलो कैलोरी एनर्जी मिल जाएगी। Amino acids are obtained after digestion of proteins, ठीक है। तो अमीनो एसिड डायरेक्टली मिलते हैं क्या, नहीं, तो जब प्रोटीन का डाइजेशन हो जाएगा पूरी तरह से तो फिर उसका कन्वर्शन किसमें हो जाएगा, अमीनो एसिड्स में। तो याद करो जो हमने फर्स्ट चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर में जो पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि अमीनो एसिड देखो हम फूड कंज्यूम कर, करते हैं और फिर क्या बैठता है, M R N A, T R N A, याद करो वो बैठते हैं कि अरे फूड में से हमको क्या चुराना है, अ, कुछ एंजाइम्स चुराने, कुछ अमीनो एसिड्स कितने टेन, वो नेसेसरी वाले, टेन नेसेसरी वाले बताया था आपको, याद करो अच्छे से, ठीक है, रिवीजन कर लो फिर अगर याद नहीं होगा तो। तो ये जो अमीनो एसिड्स कहाँ से मिलते हैं, प्रोटीन का डाइजेशन होने के बाद।
Those amino acids are observed in the body and transported up each organ and cell via blood. मतलब अभी इसका अभी याद करो M R N A T R N A का काम कि वो जो अमीनो एसिड है वो कहाँ तक पहुँचाते हैं, अपने सेल्स तक, अपने ब्लड तक, हर किसी ऑर्गन जितने भी बॉडी में ऑर्गन है उनको क्या करेगा, पहुँचाएगा। From this amino acid organ and cells produce various proteins necessary for themselves. तो फिर ये अमीनो एसिड पहुँच गया, ठीक है, एक पार्ट को, ठीक है, मान लो हार्ट को, फिर ये पहुँच गया दूसरे ऑर्गन को, फिर ये पहुँच गया दूसरे ऑर्गन को, तो फिर ये क्या करेंगे, अमीनो एसिड का, का कन्वर्शन करेंगे प्रोटीन में, ठीक है। फिर ये प्रोटीन जो भी फंक्शन है, जैसे जो हार्ट का फंक्शन है वहाँ पे यूज़ हो जाएगा, ये फिर दूसरा कोई लीवर है तो वहाँ पे कंज्यूम हो जाएगा, या लंग्स है तो वहाँ पे प्रोटीन कंज्यूम हो जाएगा। मतलब जिस ऑर्गन को जो काम है वो वहाँ पे प्रोटीन को कंज्यूम कर देगा, ठीक है। तो हम एग्जाम्पल से देखते हैं आगे। हाँ, ये देखो, सो क्या है देखो, स्किन में क्या बनाता है वो, मेलानिन और केराटिन। ये मेलाटिन क्या, मेलानिन क्या रहता है देखो, कोई कोई लोग बहुत ही ज़्यादा फेयर रहते, फेयर रहते हैं, मतलब गोरे रहते हैं, और कोई कोई थोड़े थोड़े से थोड़े थोड़े काले से रहते हैं, अ, मतलब ज़्यादा फेयर नहीं बोल सकते। तो उनमें क्या होता है, मेला-, मेलानिन, जो हम मतलब जो स्किन को जो ब्लैकिश कलर जो मिलता है ना, वो मेलानिन से होता है। और केराटिन, केराटिन, अ, बालों में रहता है, मतलब ये प्रोटीन, अ, जिसकी वजह से बाल अच्छे से अच्छे आते हैं। तो जिनको ज़्यादा अच्छे बाल है तो उनको, उनमें क्या है, केराटिन की मात्रा ज़्यादा है, ठीक है। तो स्किन में कौन से प्रोटीन, मेलानिन और केराटिन। बोन्स में कौन कौन सा प्रोटीन रहता है, ओसिन, ओसिन बनाता है वो अमीनो एसिड, ठीक है, बोन्स में। देन सेल्स में अलग अलग टाइप के protein, cell membrane, various types of enzymes बनाता है। पैनक्रियाज में कौन सा बनाता है, insulin and trypsin. Then pituitary gland, pituitary gland कहाँ, कहाँ पे रहती है, ब्रेन में रहती है, ठीक है। सो ब्रेन में वेरियस टाइप्स ऑफ अलग अलग हार्मोन्स बनाएगा। देन मसल में क्या बनाएगा, मसल्स में actin and myosin, flexible protein है ये, एक्टिन एंड मायोसिन, ठीक है। देन ब्लड में क्या बनाएगा, हीमोग्लिन, हीमोग्लोबिन एंड अलग अलग टाइप की एंटीबॉडीज बनाएगा। तो ये, ये अमीनो एसिड अपना इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसका फिर अलग अलग प्रोटीन में हम क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे या कंज्यूम करेंगे, ठीक है। देन क्या करेंगे, ये देखो थोड़ा सा दिया है, अ, आपको याद रखने के लिए, मतलब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है, अ, इंफॉर्मेशन जो आपको पता होनी चाहिए। देखो, excess of amino acids obtained from पोजी, from proteins are not stored in the body. हमने अभी पिछले बार में देखा था कि अगर हमने ज़्यादा प्रोटीन कंसिडर कर ली फ-, फूड से तो वो स्टोर रहेंगी। वो कहाँ पे स्टोर रहेंगी कि, अ, लीवर में या फिर कहाँ पे और मसल्स में। लेकिन क्या अगर प्रोटीन ज़्यादा खा लिया तो, लेकिन जो अपना अमीनो एसिड है वो अगर एक्स्ट्रा बन गया तो वो उसको हम स्टोर कर सकते हैं क्या बॉडी में? तो नहीं स्टोर कर सकते। They are broken down in the ammonia form and eliminated out of the body. मतलब ये जो अमीनो एसिड है जो एक्स्ट्रा वाला, उसका कन्वर्शन किसमें हो जाएगा? अमोनिया में, और ये अमोनिया बॉडी से बाहर चला जाएगा। कौन से फॉर्मेट से? यूरिन में से बाहर निकल जाएगा। Then if the necessary excess of uh, proteins are converted into another useful substances like glucose through the process of uh, glucogenesis. मतलब पूरा का पूरा अमीनो एसिड वो फेंक देते हैं क्या? नहीं, तो कुछ का कन्वर्शन करते हैं ग्लूकोज में से, और इस प्रोसेस का नाम क्या है? ग्लूकोजेनेसिस, ठीक है। Then plants produce the various amino acids from the minerals de novo. तो प्लांट्स में कौन सा, प्लांट्स में को, कौन सा वाला रहता है मिनरल काम का? डी नोवो, ठीक है, डी नोवो, इसका वो यूज़ करके अमीनो एसिड्स बनाता है। Thereby produce different protein, और इसका यूज़ करके वो अमीनो एसिड से कन्वर्शन करेगा प्रोटीन में, किसमें? प्लांट्स में। And enzyme rubisco present in the plant, और प्लांट में कौन सा एंजाइम रहता है? रूबिस्को, ठीक है। Plants chloroplast is most abundant protein amount the nature, किसमें रहता है वो? प्लांट में। रूबिस्को क्या है? एंजाइम है, और डिनोवो क्या है? नेसेसरी अमीनो एसिड है, ठीक है, बनाने के लिए, प्रोटीन बनाने के लिए प्लांट्स में, ठीक है। देन क्या है आगे देखो, the substance form by specific chemical bond between fatty acid and alcohol are called as lipid, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है लिपिड की, ये अंडरलाइन कर लेना है बुक में। सो, क्या है देखो, क्या बत, बताते हैं कि केमिकल बॉन्ड है किसमें? फैटी एसिड में एंड अल्कोहल में, ठीक है। ये देखो, ये हो गया अपना फैटी एसिड वाला ग्रुप, फैटी एसिड, ठीक है। फैटी एसिड का ग्रुप कौन कैसे डिनोट करते हैं? सी ओ ओ एच, मतलब कौन सा भी एसिड, और इसके बीच में क्या है? केमिकल बॉन्डिंग है का फैटी एसिड में और किसमें है? अल्कोहल में, राइट। अल्कोहल, अल्कोहल किससे डिनोट करते हैं? ओ एच ग्रुप से। तो इसमें जो केमिकल बॉन्ड है, जो केमिकल बॉन्ड है, इस केमिकल बॉन्ड का नाम क्या है? लिपिड। मतलब इस प्रोसेस को क्या, इस पूरे के पूरे प्रोसेस को क्या बोलेंगे हम? लिपिड। तो समझ गया लिपिड आपको, ठीक है। तो ये अंडरलाइन कर लेनी है डेफिनेशन। देन क्या है देखो, digestion of lipid consume by us is nothing but the conversion of into fatty acid and alcohol. जो हमने कंज्यूम किया है उसका कन्वर्शन मतलब क्या है? लिपिड है। So fatty acid are absorb up and distributed everywhere with within the body. जैसे ही हमने खा लिया, फूड कंज्यूम कर लिया, तो ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा पूरे बॉडी में। From those fatty acid different cells produce various substance necessary to themselves. मतलब अलग अलग ऑर्गन को जैसे ही पहुंच गया तो वो क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू उनका जो काम है वो जो काम है उनके उसमें वो क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे और बना लेंगे अपने हिसाब से। जैसे देखो एग्जाम्पल के एग्जाम्पल से समझाती हूँ। The molecules called as phospholipid which are essential for producing plasma membrane are formed from the fatty acid. जो अपना प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहाँ रहता है? सेल में। याद करो सेल में क्या रहता है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाने के लिए कौन सा लिपिड लगता है? फॉस्फोलिपिड। तो जैसे ही फॉस्फोलिपिड बॉडी को मिल जाएगा तो वो अपना काम करना चालू कर देगा। कौन सा काम करेगा? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन सेल में बनाने का काम कर देगा। तो लिपिड, लिपिड किससे मिला? फैटी एसिड से। मतलब जो हमने फूड से वो जो फैटी एसिड का कंज्यूम कर लिया तो वो फटाफट क्या कर लेगा, लिपिड में कन्वर्ट कर लेगा और फिर लिपिड, लिपिड अपना काम चालू कर देगा। ठीक है। Beside fat, fatty acids are used for the producing hormones like, और इसके और उस, उसके दूसरे क्या काम से हार्मोन्स बनाता है, कुछ जैसे कि प्रोजेस्टेरॉन, ईस्ट्रोजन, टेस्ट्रोजन, ठीक है, अल्डोस्टेरोन, ये अलग-अलग ना, अलग-अलग नाम है, अलग-अलग हार्मोन्स है। कुछ फीमेल्स में रहती है, कुछ मेल्स में रहती है, तो वो, वो अपना काम कर देगा बनाने का। ठीक है। देन क्या बोलते हैं वो आगे देखो, and the covering around the axons of nerve cell, जो अपनी नर्व सेल है, जो इंपॉर्टेंट पार्ट है बॉडी का, जो ब्रेन से ब्रेन को कनेक्टेड है, तो वो उसका एक्सॉन्स बनाने का काम भी किसका है? लिपिड्स का है। ये देखो क्या है, nine kilo, nine kilo calorie energy मिलेंगी पर ग्राम ऑफ लिपिड से। ठीक है, पर ग्राम ऑफ प्रोटीन से कितनी मिलेगी? फोर किलो कैलोरी। और लिपिड, लिपिड का एक ग्राम भी हमने खा लिया तो कितना मिलेगा? नाइन किलो कैलोरी मिल जाएगा। ठीक है। Then excess of lipids are store in the adipose. क्या हम स्टोर कर सकते हैं? प्रोटीन भी स्टोर कर सकते हैं लीवर में और लिपिड भी स्टोर कर सकते हैं एक्स्ट्रा। किस फॉर्मेट में? एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू के फॉर्मेट में। ठीक है। Then vitamin are group of heterogeneous compounds. अभी देखते हैं विटामिन्स की डेफिनेशन है ये। इज एसेंशियल प्रॉपर ऑपरेशन, मतलब जो बॉडी को हेट्रो, हेट्रो, हेटेरोजीनस कंपाउंड क्या है, होमो मतलब एक समान और हेटेरोजीनस मतलब अलग अलग। तो विटामिन्स का अलग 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 ये देखो क्लासिफिकेशन है ना, इसलिए इन्हें, इन्होंने हेटेरोजीनस सब्सटेंस कंपाउंड यूज़ किया है। तो विटामिन्स क्या है, इंपॉर्टेंट वाला जो पार्ट है जो बॉडी को इम्पोर्टेंट रहता है कुछ बनाने के लिए, इसेंशियल पार्ट है। तो कौन से कौन से रहते हैं vitamin? Six types of vitamin रहते हैं, A B C D E and K. Out of this A D E and K are fat soluble, मतलब ये वाटर में सोल्यूबल होंगे क्या? नहीं, लेकिन ये ऑयल में ज़रूर सोल्यूबल होंगे, तो उसको क्या बोलेंगे? फैट सोल्यूबल, मतलब फैट में सोल्यूबल होते हैं। ठीक है, ऑयल में, घी में वगैरह। Then B and C are water soluble, soluble मतलब जैसे ही बॉडी में आ, हमने पानी पी लिया तो क्या हो जाएगा, जो बॉडी में बी एंड सी, सी वाले जो विटामिन है वो क्या हो जाएगा, उसमें सोल्यूबल हो जाएगा, उसमें डिजॉल्व हो जाएंगे, हो जाएंगे। ठीक है, कौन से? बी एंड सी। ठीक है, उसको क्या बोलेंगे? Water soluble vitamin and other are फैट सोल्यूबल विटामिन, ठीक है। We have seen that FADH2 and NADH2 are produced in this process like glycolysis and Krebs cycle. Krebs cycle में जो एनर्जी बनाने के लिए कौन से इंपॉर्टेंट रहते हैं, FADH2 and NADH2, तो वो भी मिल जाएंगे विटामिन से। देखो विटामिन लाइक राइबोफ्लेविन, मतलब विटामिन बी टू का नाम है राइबोफ्लेविन, एंड निकोटिनामाइड, मतलब ये जो बी फाइव का नाम है nicotinamide, respectively are necessary for their production. तो इन दोनों के प्रो-, प्रोडक्शन के लिए कौन सा बी फाइव और बी ट्वेल्व की इम्पोर्टेंट, अ, विटामिन बॉडी में होना ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट है, ठीक है। देन आगे बढ़ते हैं। There is about 65 to 70% water in our body. हमारे बॉडी में अमूमन कितना रहता है, 75% वाटर रहता है और उतना ज़रूरी है। अगर वो कम, अगर वो बॉडी में से कम हो गया तो फिर, अ, क्या प्रॉब्लम हो सकती है, मेनी मतलब डेथ भी हो सकती है अगर इत-, इस, इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है बॉडी में वाटर की मात्रा, ठीक है। 70% वाटर जनरली बॉडी में रहता है, मतलब हमारा जो मास, जो जितना भी वेट है उसका, अ, अमूमन सेवेंटी, 70% वाटर रहता है, ठीक है। Blood plasma also contains the 90% of water. जो अपना ब्लड है, ब्लड में भी 90% वाटर रहता है और बाकी जो 10% है वो अलग-अलग फैक्टर्स रहते हैं like R B C, W B C, then haemoglobin और जो भी अलग-अलग कंपोनेंट है वो सिर्फ 10%। Then functioning of cells and thereby whole body distribute even if there is little loss of water. मतलब अगर बॉडी में से थोड़ा सा भी वाटर, अ, बाहर निकल गया, हाइड्रेशन, डिहाइड्रेशन वगैरह हो गया तो, अ, बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है बॉडी को, ठीक है। Hence water is essential nutrient, मतलब वाटर इसीलिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है बॉडी के लिए। Uh, along with all the above mentioned nutrients, fibers are also essential nutrients. Fiber, इसके साथ साथ फाइबर भी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है बॉडी में। फाइबर से क्या होता है, अगर हमने ज़्यादा फाइबर मतलब खा लिए तो डाइजेशन अच्छे से होता है, ठीक है। डाइजेशन अगर, अ, मतलब फाइबर की मात्रा कम हो गई बॉडी में तो कॉन्स्टिपेशन के जैसे वगैरह प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है। We can not digest the fibres, हम फाइबर्स को डाइजेस्ट नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी जो बॉडी में फाइबर जाता है उससे क्या होता है, ये देखो यहाँ पे लिखा है इजेशन ऑफ अनडाइजेस्टेड सब, इजेशन मतलब क्या, बाहर निकाला, और अनडाइजेस्टेड सब्सटेंस मतलब क्या, जो वेस्ट प्रोडक्ट है जो हम सुबह बाहर निकालते हैं वो प्रोसेस को बता रहे हो सिंपली। तो इसके लिए किसका यूज़ लगेगा, फाइबर्स का, ठीक है। तो फाइबर्स कहाँ से मिलते हैं, मतलब, अ, ये देखो मान लो हमने, अ, ऑरेंज खा लिया तो ऑरेंज का जो बाहर वाला, उम, जो मतलब बाहर का पील नहीं, उसके अंदर जो वाइट वाला रहता है ना प्लास्टिक जैसा कवरिंग, वो जो हम खाते हैं तो वो इजीली डाइजेस्ट नहीं होता, तो उसको क्या बोलते हैं, फाइबर्स, ठीक है। वो कहाँ से मिलेगा, ग्रीन वेजिटेबल से अपने मिलेगा, फ्रूट से मिलेगा और सीरियल्स मतलब दाल वगैरह से मिल जाएगा, ठीक है, और फ्रूट्स वगैरह में से भी मिलता है। ओके, सो ये देखो ये है अलग-अलग टाइ-, टाइप्स के विटामिन्स।
सो देखो ये अलग अलग पूरे अपने टाइप्स के विटामिन किससे किससे मिलते हैं, कुछ कैरेट से फ्रूट से मिलते हैं, अपने green leafy vegetables, then banana, ये अपना एग, ठीक है, फिश, तो अलग अलग मिलेंगे, ठीक है। तो अपना ये बी, ये देखो ये बी वाला जो पूरा ग्रुप है, ये बी और ये सी, ये क्या हो गया, वाटर सोल्यूबल, मतलब ये वाटर में एच टू ओ में डिजोल्व हो जाएगा। और ये जो बाकी अदर वाले विटामिन है अपने, ए हो गया, के, ई, डी, ये किस में, ऑयल, ऑयल में या बोल सकते हैं फैट में, ठीक है। ऑयल नहीं याद रखना, फैट और फैट याद रखना, ठीक है। तो ये हो गए अपने फैट सोल्यूबल और ये हो गए अपने water soluble. So I hope आपको इतनी कंसेप्ट क्लियर हो गई होगी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलो बच्चों पढ़ते रहिए। Thank you, bye bye.